हेलो बच्चों, welcome to the next part of the video. तो इस वीडियो में हम लोग अब बात करेंगे सेक्शन 2 की, जो आपके JEE Advanced 2024 का पेपर आया था। तो ये वाला सेक्शन है ना, दिस इज रियली गुड। पूरे पेपर में अगर कुछ क्वालिटी क्वेश्चंस आए थे तो वो इसमें आए थे। तो बच्चों यहाँ पर हमें बहुत सोच के सॉल्व करने थे क्वेश्चंस, यहाँ पर हमें हर क्वेश्चन पे फंसना नहीं था, ठीक है। अगर आप इसकी मार्किंग स्कीम देखोगे ना तो भी क्या है कि फुल मार्क्स तो मिल जाएंगे अगर आप, ऑब्वियसली एक मार्क्स ज्यादा मिल रहा है आपको, प्लस 4 मिलता है अगर आप पूरा सॉल्व करते हो तो। और यस, इसमें पार्शियल मार्किंग भी है कि आपको 1 2 3 मिल सकता है, लेकिन गलत होने पे आपको सीधा माइनस टू जाएगा। और level of question was good in this section. सारे सेक्शंस में से बस यही एक सेक्शन था जहां पर कंपैरेटिवली अच्छे क्वेश्चंस आए, ठीक है। चलिए तो one by one let's go through all the questions. तो मल्टीपल आंसर्स का, मल्टीपल करेक्ट का पहला क्वेश्चन ये था। तो ये क्वेश्चन भी कोई बहुत डिफिकल्ट नहीं है, बस लैंग्वेज थोड़ी अच्छी है, बाइनोमियल थ्योरम का थोड़ा कॉन्सेप्ट यूज किया है, बाकी तो सिंपल सही है। कि देखो एक सेट दिया है एस जो कि a plus b root two type का है और ए बी कोई भी इंटीजर हो सकता है, ठीक है। नेक्स्ट एक और सेट दिया है रूट टू माइनस वन की पावर एन। अगेन जैसा कि मैंने आपको बताया ये एन यहां पर एक नेचुरल नंबर है, मतलब बाइनोमियल लगेगी। अच्छा बाइनोमियल लगेगी तो हम उसमें बताया कि रूट टू की जो पावर है वो चेंज होती रहेगी, एक बार, अ, इवन पावर फिर odd power, even power odd power. तो जो भी इवन पावर्स आएंगी वो क्या होगी, इवन पावर यहां पर क्या होगी, नॉट जस्ट ये, इन दोनों ही केस में जब आप एक्सपेंशन लिखेंगे इवन पावर एक रूट टू को कॉम्पनसेट करेगी और इवन पावर बन जाएगी इंटीजर, और जो ऑड पावर है वो एक इररेशनल पार्ट बनेगा, इररेशनल पार्ट बनेगा और उसमें भी इररेशनल पार्ट जो होगा वो रूट टू होगा खाली, क्योंकि रूट टू की कोई भी ऑड पावर लोगे तो इवन पावर वाला पार्ट तो हट जाएगा, नेट आपके पास क्या बचेगा, एक रूट टू एक ही बचेगा, ठीक है। तो ये जो है ये भी कुछ a plus b root two type का एक्सप्रेशन है और ये भी, ये हमने जान लिया। अब आगे पढ़ते हैं, ठीक है। तो वो कह रहा है कि यार z union T one union T two सब z ही है, इन सबका यूनियन लेके, सॉरी इन सबका सब z क्या है, इन सबका यूनियन लिया तो हमें S का एक सबसेट मिलेगा। बेसिकली सारे इंटीजर्स टी वन और टी टू इन सब का इंटरसेक्शन लेके हमको S मिल रहा है। तो यार a plus b root two, अगर मैं b जीरो डाल दूं, if b is equal to 0 और a is a, a is a z, मतलब a is a integer, a belongs to z, तो इसमें तो सारे के सारे z आ गए, तो इसने सारे के सारे इंटीजर्स तो अपने अंदर काउंट करवा लिए, ठीक है। फिर बात करते हैं T1 की, तो मैंने आपको बोला T1 क्या है, a plus b root two, वो तो खुद ही s टाइप का है, और ये भी a plus b root two का है, वो भी s टाइप का है। तो T1 T2 को तो ऑलरेडी z ने ले रखा है ना, ऑलरेडी सॉरी s ने ले रखा है। अगर आप ये देखोगे T1 वो भी a plus b root two type का, मतलब s के अंदर काउंट हो गया, और T2 भी काउंट हो गया। तो अगर आप इनको करते हैं तो नेट आपको s का ही एक सबसेट मिलेगा। तो first option is absolutely right. Next, T1 का 0 से लेके 1 बाय 2024 का इंटरसेक्शन लेंगे, ये इंटरवल और T1 का इंटरसेक्शन लिया तो एक नल सेट मिल रहा है। तो बेसिकली वो कहना चाह रहा है कि यार T1 कुछ भी हो जाए इसके बीच में नहीं आना चाहिए, अगर आ गया तो ये ऑप्शन इनकरेक्ट है। T1 कौन है? T1 है रूट टू माइनस वन की power n, n is a natural number है। यार ये तो 1.4 माइनस वन ऑलरेडी 1 से छोटा है, अब आप इसकी पावर बढ़ाओगे, नेचुरल नंबर तो बढ़ रहा है, तो जैसे ही आप इसकी पावर बढ़ाओगे तो क्या ये वैल्यू और छोटी और छोटी और छोटी नहीं होगी? तो ये तुम one zero, one upon two zero two four की बात कर रहे हो तो और भी छोटी वैल्यू देगा, तो ये ऑप्शन तो गलत हो गया। सिमिलरली नेक्स्ट बोल रहा है कि टी टू, टी टू कौन है? टी टू में रूट टू प्लस वन है, ये वैल्यू 1 से बड़ी है। जैसे ही आप नेचुरल नंबर की पावर इंक्रीज करोगे ये तो इंफिनिटी तक बढ़ जाएगा, बढ़ता ही रहेगा ये तो। तो ये जो इसका इंटरसेक्शन अगर आप लोगे तो नल सेट ऑफ कोर्स नहीं आएगा, बहुत सारे टी टू के एलिमेंट्स इस, इस इंटरवल के अंदर लाई कर रहे हैं, तो ये स्टेटमेंट सही हो गया। Next statement, for any given a and b integers cos pi a plus b root two plus iota sine pi a plus b root two belongs to Z. यार ये कॉम्प्लेक्स नंबर z कब बनेगा? जब इसका imaginary part zero, imaginary part को जीरो करना है मतलब इसको एक एन पाई बनना पड़ेगा, इसको एन पाई बनना पड़ेगा, मतलब बी रूट टू को यहां से भागना पड़ेगा। बी रूट टू कब भागेगा? जब बी जीरो है। तो ये बात तो ये खत्म हो गई, ठीक है, आगे बढ़ने की जरूरत ही नहीं है। जब तक आप बी को जीरो नहीं पुट करोगे ये कहां से एक इंटीजर बनेगा? तुम इंटीजर की बात कर रहे हो, ये तो कॉम्प्लेक्स बैठा है, ठीक है। तो again this statement is also true. तो अगर आपको क्वेश्चन के अंडरस्टैंडिंग में बैठ जाए ना तो क्वेश्चन आसान है, but yes language is good, ठीक है। तो यहां से हमको बस ये सोचना था कि यार ये बाइनोमियल्स एक्सपैंड होके एस की फॉर्म में बनेगा, इतना समझ में आ जाएगा तो क्वेश्चन आसान था, ठीक है। तो overall it was a moderate difficulty level problem था, ठीक है। नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन है, आर स्क्वायर का मतलब है आर क्रॉस आर, सारे real number cross real number. S में सारे के सारे एबीसी ट्रिपलेट हैं, एबीसी रियल नंबर है, और इनके बारे में ये पता है कि यार ये a x square plus two b x y plus c y square की वैल्यू ग्रेटर देन जीरो आनी चाहिए। क्वाड्रेटिक का बड़ा अच्छा क्वेश्चन है, ठीक है, आपको बस क्वाड्रेटिक समझ में आनी चाहिए थी यहाँ पे, ठीक है। तो यार ये तो एक्स अपॉन वाई या वाई अपॉन एक्स में क्वाड्रेटिक बना सकते हो, अप टू यू। जैसे मैं यहाँ पे मान लो वाई स्क्वायर से डिवाइड कर दिया तो ये बन जाएगा a x by y whole square plus two b x y, y square से डिवाइड किया x upon y plus c greater than zero. ये मैंने क्यों किया? क्योंकि जैसे ही कोई एक्सप्रेशन हमें दिखता है ग्रेटर देन जीरो, इसका मतलब है कि यार इसका एक्स स्क्वायर का जो कोफिशिएंट है ये तो पॉजिटिव है और इसका डिस्क्रिमिनेंट नेगेटिव है, ठीक है। तो यहां से पहली चीज पॉसिबल है, तभी ये चीज पॉसिबल है जब ए की वैल्यू पॉजिटिव होगी। ए पॉजिटिव होगा और इसका डिस्क्रिमिनेंट जो है इसको हर हाल में नेगेटिव ही होना पड़ेगा। डिस्क्रिमिनेंट निकालता हूं, four b square minus four, a की जगह ए, सी की जगह c, should be less than zero, four हटा, b square less than a c. बस अगर ये कंडीशन आ गई फिर तो ऑप्शंस का खेल है खाली, one by one will go through options, ठीक है। अच्छा पहले इंपॉर्टेंट चीज यार, ए सी जो है वो बी स्क्वायर से बड़ा है और बी स्क्वायर तो जीरो से बड़ा है, कोई भी स्क्वायर हमेशा पॉजिटिव होता है। तो यहां से जितने साइंस पता लग रहे हैं आपको पहले बता रहा हूं। जैसे मुझे पता लगा कि A C is greater than b square means A C is positive, C positive होगा, ए पॉजिटिव होगा, ये मैंने आपको पहले बता दिया। तो सी भी यहां पे कैसा होगा, positive. A and C both are positive, very important, इसको आगे अपन यूज करने वाले हैं, ठीक है। चलिए ऑप्शंस पे चलते हैं। पहला ऑप्शन ए पॉजिटिव है, सी पॉजिटिव है, कोई दिक्कत ही नहीं, बढ़िया, ये चीज पॉसिबल है। बस तुम यार b square less than AC वाला सेटिस्फाई करा दो। A is positive, A is positive, B C is positive, B square A C से छोटा है कि नहीं, ये चेक कर लेते हैं। B square less than A C, B square कितना आएगा, सेवन बाई टू का square forty nine by four less than A C, A C है ट्वेल्व। क्या ये स्टेटमेंट ट्रू है? फोर्टी एट होता है यार, ये forty eight upon four is twelve, तो ये तो गलत स्टेटमेंट हो गया, दिस इज नॉट ट्रू। तो पहला ऑप्शन तो गया, ठीक है। Next, if three b one by twelve belongs to S, इसने कहा कि यार ये तीन स्टेट, तीन ट्रिपलेट सेटिस्फाई कर रहे हैं, मतलब कि again b square minus A C should be less than zero. तो A C that is three by twelve one by four should be greater than b square, ठीक है। तो ये आ जाएगा four b square less than one, दोनों तरफ रूट लेंगे, मॉड लगाएंगे, टू बी का mod will be less than one.
तो यही बात बोली है इसने, तो ये स्टेटमेंट हमें अच्छा लग रहा है, कोई दिक्कत नहीं है। Next, for any given ABC belongs to S, the system of linear equations has a unique solution. तो अगर इस सिस्टम का यूनिक सॉल्यूशन है तो इसका डिटर्मिनेंट निकाल लो, या बचपन में अपन A one by A two is not equal to B one by B two करते थे यूनिक सॉल्यूशन के लिए, वो भी कर सकते हो आप, ठीक है। तो इसका डिटर्मिनेंट निकालते हैं, A B B C, this should not be equal to zero. तो सिंप्लीफाई किया तो ये A C minus B square है, यहां पर तो हम कह रहे हैं ए सी बड़ा है बी स्क्वायर से, तो A C minus B square कैसे जीरो हो सकता है, कोई चांस ही नहीं है। बिल्कुल सही स्टेटमेंट है, है इसका unique solution, no problem. Next statement बात है, A B C belongs to S, तो इसके बारे में बताओ इसके सॉल्यूशन कैसे हैं, तो इसका भी डिटर्मिनेंट निकाल लेते हैं, A plus one B C plus one, A plus one B B C plus one determinant check कर लेते हैं वैल्यू कितनी आ रही है, A plus one into C plus one minus B square. थोड़ा और सिंप्लीफाई कर लेते हैं, चलो, ए को A C plus A plus C plus one minus B square, A C minus B square plus A plus C plus one. अच्छा जी, A C minus B square positive, check किया था ना, A C minus B square positive आया था। ए मैंने आपको बोला पॉजिटिव है, सी मैंने आपको बोला पॉजिटिव है, तो ये भी तो पॉजिटिव है। अरे this entire thing is positive, मतलब कि ये डिटर्मिनेंट है, ये पॉजिटिव है, किसी भी हाल में जीरो कहां से, मतलब अगेन अ यूनिक सॉल्यूशन वाला केस है। क्या बोल रहा था, हाँ कुछ भी ले लो, यूनिक आना चाहिए, बिल्कुल सही स्टेटमेंट है, correct answer is B C D. This was a good question, again ये एक मॉडरेट लेवल का क्वेश्चन था, स्ट्राइक कर जाए तो ऑफ कोर्स ऑप्शन का खेल है आगे, तो बस आपको बस इतना स्ट्राइक करना था कि यार डिस्क्रिमिनेंट यहाँ पे नेगेटिव आएगा, सिंपल एज दैट। चलिए आगे बढ़ते हैं बच्चों। तो यहाँ पर इसने क्वेश्चन में बोला है कि यार आर क्यूब और three dimensional space P one two three है, क्यू हमको दे रखा है फोर टू सेवन, तो यार वेक्टर्स का क्वेश्चन है, वेक्टर थ्री डी, ठीक है, ठीक है, थ्री डायमेंशनल क्वेश्चन है, और ये क्वेश्चन थोड़ा सा अच्छा है, गुड क्वेश्चन, ठीक है। तो अगेन मॉडरेट से थोड़ा हाई डिफिकल्टी बोलूंगा, मॉडरेट टू हाई है। This was a really good question, क्योंकि यहाँ पे पहले आपको थोड़ा सिंप्लीफिकेशन भी है, थोड़ा कैलकुलेशन भी है, एंड अगेन आपको फिर ऑप्शंस देखने ही पड़ रहे हैं। चलिए तो सिंप्लीफाई करते हैं। इसने बोला कि यार जो डिस्टेंस, ये डिस्ट, ये लिखा है, जो ये जो चीज लिखी हुई है ना, इसका मतलब क्या है, एक्स और पी के बीच में डिस्टेंस। तो यार एक्स मैंने मान लिया, कोऑर्डिनेट्स हैं एक्स वाई जेड, तो ये कह रहा है कि यार एक्स पी का square minus distance of X Q का स्क्वायर इक्वल टू फिफ्टी। तो एक्स पी का स्क्वायर अगर करता हूं मैं तो वो कितना आ जाएगा, एक्स पी, पी पॉइंट क्या दिया हमको वन टू थ्री, तो एक्स माइनस वन का स्क्वायर प्लस वाई माइनस टू का स्क्वायर प्लस जेड माइनस थ्री का स्क्वायर।
minus x cube x minus four का स्क्वायर प्लस y minus two का square plus z minus seven का square, this is equals to 50। यार ये y minus two whole square और y minus two whole square तो कैंसिल ही हो गया, ठीक है। सिंप्लीफाई करते हैं, इसमें लगाते हैं अपन, इन दोनों को सॉल्व करेंगे तो ये मिल जाएगा a square minus b square लगा रहा हूं यहाँ पे, a plus b into a minus b कितना हो जाएगा x minus one plus x minus four, तो कितना मिलेगा ये टू एक्स माइनस फाइव, ठीक है। और माइनस किया x minus one minus x plus four, तो फोर माइनस वन हो गया यहाँ पे थ्री, प्लस इसमें z minus three का square plus z minus seven whole square, again a plus b into a minus b, कितना आ जाएगा देखो z minus three plus z minus seven, two z minus ten into z minus three minus z plus seven, seven minus three four, this is equals to 50। थोड़ा और सिंप्लीफाई कर लेते हैं इसको। देखो यहां से क्या मिलेगा two x into three six x, two z into four eight z, और साथ में क्या आएगा बच्चों देखो माइनस फिफ्टीन यहां से आया, माइनस फोर्टी यहां से आया और पचास वहां से आएगा, तो minus fifteen and forty minus fifty five and fifty minus one zero five equal to zero. तो ये जो पहला वाला सेट दिया हुआ है ना, इसके अंदर सारे के सारे आर क्यूब वाले, मतलब कि x real, y real, z real, सारे ट्रिपलेट ले लो, such that six x plus eight z minus one zero five zero है। ये एक प्लेन की इक्वेशन है और इसके ऊपर लाई करने वाले सारे पॉइंट इसको चलेंगे। सिमिलरली आप इसको सिंप्लीफाई करोगे एक और प्लेन की इक्वेशन मिलेगी। चलिए इसको भी सिंप्लीफाई करते हैं। तो यहाँ पर y लिया है तो इसके कोऑर्डिनेट्स बदल लेते हैं, कुछ ए बी सी मान लो यार, ठीक है। डिफरेंस बस इन दोनों को क्या चेंज कर दिया, आगे पीछे लिखा है इसने, तो इसका स्क्वायर माइनस इसका स्क्वायर कर दिया है। तो यहां पर डिफरेंस किसका आएगा बच्चों, आपने इसको आगे लिखना है, इसको पीछे लिखना है। तो बेसिकली यही चीज जो लेफ्ट में बची थी अपने पास, इसका माइनस, इसका माइनस इक्वल टू फिफ्टी करना है इस बार। तो इसका अगर माइनस लिखता हूं मैं तो यहां पे two x into three, x की जगह ये डाल दिया तो माइनस सिक्स है, माइनस एट सी डाल देता हूं एट जेड की जगह, और था क्या यहाँ पे देखो, इस पूरे का माइनस लगाना है, तो पहले यहाँ से आया माइनस फिफ्टीन, मैं लूंगा प्लस फिफ्टीन, और क्या आया माइनस फोर्टी, हम लेंगे प्लस फोर्टी, तो नेट आ गया फिफ्टी फाइव, और वहां पे बचा फिफ्टी, तो ये तो कैंसिल हो गया, बचा अपने पास plus five equal to zero. तो इसको सिंप्लीफाई अगर मैं कर दूं, six A eight C minus five zero, और एक आया six A, sorry six X ले लेते हैं यहाँ पे, है ना, यहाँ एक्स ले लो, क्या दिक्कत है। तो six X plus eight Z minus one zero five equal to zero, ठीक है। ये दोनों प्लेन्स आ गए, ठीक है, एस आ गया, टी आ गया। Now next is there is a triangle whose area is 1 and all of whose vertices are from S. तो अगर आप S के अंदर से कोई भी तीन पॉइंट ले लोगे तो ऐसा तो पक्का मिल जाएगा, जो एक, एक प्लेन है, प्लेन है पक्का एक ऐसे तीन पॉइंट तो मिलेंगे ना जिनका एरिया बना जाए, तो चलेगा ये। Next, there are two distinct points L and M in T, मतलब कि यहां से L and M लिया, such that each point on the line segment LM is also in T. कोई दिक्कत वाली बात ही नहीं है, जब पूरा प्लेन है, प्लेन के अंदर आपने सारे पॉइंट ले लिए तो L और M के बीच के भी सारे पॉइंट्स अपने आप काउंट हो जाएंगे। Next, there are infinitely many rectangles of perimeter 48, no problem with this, क्योंकि वर्टिसेस S and T से ले रहे हैं, ठीक है। तो आप बस ये दोनों प्लेन्स जो है ना, इन प्लेन्स की खास बात क्या है, these are parallel planes, parallel planes, और बस इनके बीच का एरिया निकाल लो, सॉरी बीच का डिस्टेंस निकाल लो। दो प्लेन्स है पैरेलल है, इनके बीच का डिस्टेंस निकाल लो, कितना आएगा, C one minus C two या D one minus D two, तो ये आ जाएगा hundred root six square plus eight square mod, distance कितना आ जाएगा hundred upon ten, distance is ten, ठीक है। तो यस, ऐसे बहुत सारे रेक्टेंगल्स मिल सकते हैं, डिस्टेंस टेन है, बाकी दोनों को एडजस्ट करके देखो, अगर टेन प्लस टेन ट्वेंटी आ गया तो फोर्टीन फोर्टीन पॉइंट्स अगर आप डिस्टेंस पे लोगे दोनों ही प्लेन्स पे, तो आपको नेट ऐसा रेक्टेंगल मिल जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। प्रॉब्लम कहाँ आएगी, देखो इसका आंसर एबीसी हो गया। प्रॉब्लम कब आएगी, जब आपको एक स्क्वायर लेना है, तो स्क्वायर में ऐसा होता है कि चारों साइड सेम होती है। अब दो तो हमने फिक्स कर दी, टेन क्यों होनी चाहिए, और अगर फोर्टी एट इसको एरिया सॉरी पेरीमीटर क्या चाहिए, फोर्टी एट ऑफ स्क्वायर, मतलब कि हर साइड कितनी होनी चाहिए, फोर्टी एट बाय फोर ट्वेल्व होनी चाहिए, बट दो तो फिक्स है ना, दो साइड फिक्स है कितनी, टेन की, तो यहां पर स्क्वायर पॉसिबल नहीं है, रेक्टेंगल था, ओके।